मेरा नाम है स्वारोग। इस जहास का दूईतियो में इवे मुंकला का डेड़गा आड़स्ट। मैं वह आपका सराका है हिंदीने। स्वागत है LSA Training Series में आज का विशरी लाइंट्रोइंग अपरेटस LTA LTA क्या है कहां पर मौजूद होता है जहास पर कम से कम कितने होने चाहिए स्वागत है Navigation Bridge पर LTA होता है Navigation Bridge यहां पर आपको सारी पाइल टेखनीक्स और LSA से नजर आ रहे हैं यह आपको दिखना है यह है LTA कितने होने चाहिए चाहिए यह एल्टी होता क्या है क्या है इस टॉपिल यह अंदर यह आप पर्टेनर देख रहे हैं इसके अंदर एक रसी कितनी लंगी कम से कम 230 मीटर्स की जिसका कि ब्रेक्मिंट स्ट्रेंग्स कम से कम कितना होना चाहिए टू किलो नीटिल्स वो रसी है और वो किस से जुड़ी हुई है रॉक्ट से रॉक्ट उड़ता है साथ में रसी बोले जाता है इतना काम है थीक क्या यह पायरो टेकनीक है आपको गता है है और लीट फ्लेयर पायरो टेखनीक है rocket पराशू थेखनीक है कि यह भी पायरो टेखनीक बिलकुल पायरो का आर्थ चिंगाजिन इसमें रॉक्ट है जी पायरो टेखनीक है इसका डिकीस वरनल से प्लि फ्राइश करते हैं समसे फहली बात लिए नियम नियम है ठीक पिक्टर्स बने वे इस प्रकार से निर्देश होने चाहिए किस प्रकार से प्रयोग करते हैं इसको पकड़ा 45 डिग्रीज पे रखा क्यों 45 डिग्रीज पे मैक्सिमम रेंज मुझती है इस दिख रही है यह सेफ्टी पिन खोली इस प्रकार से लॉच हो जाता है यह अपको समझाया अब इसका प्रयोजन जा इसमें से रसी निकल रही है तो यह आप बात समझें इसके चार चार प्रयोग है चार की पांच गिनते रहें पहला प्रयोग यह काम आता है इमर्जिंशी टोइंग में आपकी जहास का इंजन खराब हो गया आपने मदद मांगे कोई दूसरा जहाद आ रहा है आपको टोइंग करके लिए जा रहा है ठीक टोइंग कैसे करेगा उसकी टो लाइन हमारे पास होनी चाहिए वो टो लाइन हमें दे तो ही हम बांद के तो उनकी शिप पे ये जाएगी इस रसी में वे अपनी टोइंग लाइन लगाएंगे इस रसी को हम खीचेंगे तोइंग लाइन हमारे पास आते हैं यह आपको समझा आया है जूसरा प्रयोग मैं ओवर बोर्ट कोई मैं ओवर बोर्ट है हम लाइफ बोई का इस्केमाल करते हैं पर कितनी दूर तक तॉर तक जा सकते हैं टू थरीटी मीटर्श तो कोई भी मैं ओवर बोर्ट है आप इसकी और इसे फैंगे मैन आदमी जो पानी में है मैन गुरू उसके सरपीमत मार देना थोड़ा बहुत तो चलो तैर राथा वह भी खतम हो जाए सीदही संपन हो जाएगा उसके ऊपर नहीं मारना उससे दूर मार फिक है जो इसको वहां मारो इससे और आगे तक आपका रॉकेट जाए रॉकेट तँर दूर तक जाएगा उसके पीछी पीछे क्या आएगी रसी तो उस रसी को मैन ओवर बूर्ड जो भी व्यक्ति पानी में वो पकड़ लेगा और उस रसी को हम फिर खीच सकते हैं रसी को खीच भी सकते हैं और इसी रसी में हम उसे भीच सकते हैं एक life boy इसी रसी पे हम life boy लगा कर उसे भीच सकते हैं दो प्रियोग बताएं तीसरा प्रियोग इमर्जेंसी मूरिंग मूरिंग का क्या आर्थ है जहास बंदरगाह के किनारे लगता है तट के किनारे लगता है रस्यों से बांदा जाता है इस क्रिया को मूरिंग क्याते हैं ठीक है कभी-कभी इमर्जेंसी सिच्वेशन में परिस्थितियां आ सकती हैं मूरिंग में हम इसका प्रयूग कर सकते हैं मूरिंग का मतलब हमें अपनी अपने शिप की रस्यां देनी है जो किनारे पे हैं उन लोगों को हम देते हैं वह उन रस्यां को बांगते हैं हम नहीं दे पारे किसी का तो हम क्या करते हैं इसका प्योग थीए और इसके सारे हम पास करने के लिए इसका प्रेव करने के लिए प्रीज कर्bol देखें के ब्रेचेस्वाइए एक प्रकार का बास्किट है ठीक है उस बास्किट में वेकटी बैढता है और एक स्थान से जूसरे स्थान तर कौन सकता है माली जीए एक जहाद ढूब रहा है या दूब चुका है यालने कि एक ship right है उससे ऐक THIS पर कैसे लेकर इस रसी को पकड़ लेगा अब इस रसी पर हम लगाएंगे इस रसी के दुवारा कि हम लगा सकते हैं ब्रीच बॉय को ज्याद अच्छा समझ आएगा कि या एक बार तस्वीर देखें वीच बॉय करतकां समझाया विच बॉय करने के लिए इसकी आवश्रता है और क्या कारे गोड़िस्टिक ओपरेशिण्स में काम आ सकता है पतलब एक शिप से दूसरे शिप हमने टांसफर करना है कुछ समाने कोई क्रेट या किसी नेट में पुछ प्रोविजन हमें टांसफर करने हैं